नमस्कार साथियों, बहुत जबरदस्त वोटिंग के साथ राजस्थान प्रदेश में चुनाव संपन्न हो गया। कुछ जगहों पर तो 80 प्रतिशत से ज्यादा वोटिंग हुई है और पिछले बार की तुलना में देखिएगा तो इस बार घरों से लोग अधिक संख्या में निकले हुए थे और खास तौर पर जिन जगहों पर कांग्रेस या फिर भाजपा के बागी नेताओं की मौजूदगी बतौर उम्मीदवार के तौर पर थी, किसी ने किसी पार्टी का हाथ थाम लिया तो कोई निर्दलीय मैदान में थे। कम से कम वहां पर 20 से 25 सीट ऐसे हैं जिन्होंने अपनी पार्टी को इस बात का एहसास दिला दिया है कि उनकी मौजूदगी सिर्फ और सिर्फ बागी उम्मीदवारों के तौर पर ही नहीं है, बल्कि वह खेल बिगाड़ भी सकते हैं और चुनाव जीत भी सकते हैं। और 20 से 25 सीटों की बात जो करते हैं पिछली बार की तुलना में यहां पर जहां बागी उम्मीदवार इस बार थे वहां पर वोटिंग अधिक संख्या में हुई है। कई जगहों पे तो झड़पे की खबर आई। कुछ जगहों का मतलब ये होता है कि जहां पर कांग्रेस और भाजपा के कार्यकर्ता आपस में भिड़ते हुए दिखाई दिए। कुछ जगहों पर बीएसपी के साथ झड़प की खबर आई है और किस जगह पर तो आदिवासी बहुल इलाकों में भी तनाव और तनातनी की माहौल नजर आए हैं। लेकिन यहाँ पर मैसेज बहुत साफ है कि भारत देश की राजनीति पर राजस्थान प्रदेश का चुनाव पर जो है इसका असर पड़ने वाला है, चाहे वो भाजपा हो या फिर कांग्रेस हो। दोनों को इस बात का एहसास है कि राजस्थान प्रदेश का चुनाव परिणाम कांग्रेस के राजनीतिक में हाईकमान का मतलब क्या होता है, शायद अब आने वाले समय में हाईकमान भी इस बात को समझेगा और कांग्रेस के छत्रक जो है वह भी समझेंगे। दूसरी परिस्थिति जो है कमोबेश अलग तरीके से ही सही, लेकिन भाजपा के भीतर भी क्या दिल्ली राजस्थान को आंक सकती है, तो फिर कितनी दूर तक हाकेगी, कब तक हाकेगी, या फिर चुनाव परिणाम कहीं ऐसा तो नहीं हो जाएगा कि दिल्ली का अपना राजनीतिक जमीन राजस्थान परिणाम के बाद डमाडोल तो नहीं हो जाएगा। यह सारे सवाल हैं और इन्हीं सवालों के आसपास आज जब पूरी वोटिंग हुई थी, आज लगता है उसको सारे लबोलुआब अब एक एक करके बताने की जरूरत है, क्योंकि ऐसी जरूरत चुनाव के समय में इससे पहले राजस्थान में नहीं हुआ था। अगर आप शुरुआत इस बात से करें कि कितने तनाव की राजनीति में इस वोटिंग को लोगों ने देखा समझा है, तो भरत की डिंग कुंबेर वाले इलाके में कॉन्स्टिट्यूएंसी में प्रत्याशी आपस में भिड़ गए थे, पोलिंग पार्टी को वहां से भागना पड़ गया। भरतपुर के ही कामा विधानसभा क्षेत्र में जो पहाड़ी इलाका है वहां पर दो गुटों में विवाद हो गया। एक तरफ कांग्रेस प्रत्याशी के परिवार के लोग थे, वहां पे बेटा था उसका, दूसरी तरफ निर्दलीय उम्मीदवार के तौर पर मौजूदगी थी, उनके लोग वहां मौजूद थे, दोनों आपस में भिड़ गए। धौलपुर के भीतर बाड़ी विधानसभा के भीतर रजई काला गांव में फायरिंग तक की स्थिति आ गई, वहां फायरिंग करनी पड़ी। कंचनपुर के भीतर बीएसपी और बीजेपी में भिड़ंत हो गई। सीकर के फतेहपुर में शेखावटी इलाकों इलाकों में पथराव हो गया, वहां पर कांस्टेबल घायल हो गया है। चूरू के सरदार बहार में कांग्रेस और भाजपा के बीच झड़प की परिस्थिति आ गई और जोधपुर के लूनू के भीतर बीजेपी उम्मीदवार जो है उनका जो कार्यालय था उसके ऊपर हमला किया गया। और झालावाड़ और उदयपुर के भीतर भी परिस्थिति कुछ जगहों पर झड़प की थी, लेकिन एक खबर यह भी निकल के आई कि यहाँ पर दो बुजुर्गों की मौत लाइन में वोट गिराने के साथ हो गई। तो राजस्थान प्रदेश के चुनाव का मतलब इन तस्वीरों के जरिए आप समझ सकते हैं, एक तस्वीर के जरिए जिसमें इतने बड़े तादाद में, बहुत बड़ी तादाद में वोटिंग हो रही थी, चाहे वो ग्रामीण इलाके हो, शहरी इलाके हो, अर्ध शहरी इलाके हो, आदिवासी इलाका हो, इन पूरे जो लाइन थे, जो शहरी इलाकों के भीतर जो मौजूदगी भी थी और वोटिंग लाइंस जो वहां थे वो बहुत जबरदस्त तरीके से आगे बने हुए थे। अब यहाँ पर जो दो चेहरे आने वाले समय में कांग्रेस और भाजपा की राजनीति को कितना साध पाएंगे, इनके अपने राजनीतिक कैरियर का क्या होगा, यह सवाल भी राजस्थान के बीच जुड़ा हुआ है। और सबसे बड़ी बात है कि दरअसल वसुंधरा राजे और अशोक गहलोत दोनों राजस्थान की राजनीति के बहुत बड़े हिस्सेदार रहे हैं, लेकिन पहली बार वोटरों के जहन में, मन में भी था कि जो हारा उसका राजनीतिक कैरियर खत्म हो जाएगा, और एक तरफ यह भी था कि अगर जीत गए तो फिर उनका राजनीतिक कैरियर खत्म, गहलोत हारे तो गहलोत का राजनीतिक कैरियर खत्म हो गया। और दूसरे तरफ अगर वसुंधरा राजे, अगर भाजपा जीत गई तो वसुंधरा राजे की राजनीति अस्त तो नहीं होगी, लेकिन वह एक दरकिनार और हाशिए पे ढकेल दिए जाएंगे या टिक जाएंगे। शायद इसीलिए उनके अपने लोग जो है, जो चुनाव मैदान में थे, चाहे वह टिकट कहीं से ना मिला हो, वहां पर भी मौजूद थे और वहां पर भी वसुंधरा राजे की गूंज सुनाई दे रही थी। ये सारी जानकारी वोटरों के भीतर थी जो कतारों में पहुंचे हुए थे, उन लाइन में लगे हुए थे। उन लाइन में कितने बड़े तादाद में बहुत हर जगह पे ये नजर आ रहा था कि हाँ, इतने बड़े तादाद के भीतर वोटिंग की स्थिति और महिलाओं की मौजूदगी खासतौर पर क्या सत्ता परिवर्तन के लिए है या फिर सत्ता से मिलने वाले लाभ के लिए। दावे आज भी दोनों पार्टियां कर रही थी। इन कतारों, इन लाइनों के भी भीड़ के बीच एक एक चीज को जरा समझिएगा तो बहुत सारी चीज सामने आएगी कि वो परसेंटेज पहली बार 2008 से 2013 में बढ़ा था और बढ़ा हुआ परसेंटेज करीब करीब 8 से 9 परसेंट का था। एक ही झटके में छियासठ परसेंट से 75 परसेंट तक वोटिंग पहुंच गई थी 2008 से 2013 के बीच। इसका परिणाम यह हुआ था कि गहलोत बहुत बुरी तरीके से हारे थे, सिर्फ 21 सीटें मिले थे, जो कि उससे पहले के चुनाव में उनके पास 96 सीटें थी। और दूसरी तरफ भाजपा एक सीट जीत गई थी, तो परसेंटेज जो वोट का बढ़ना और अगर बराबरी की स्थिति अगर रहती है, जो खास तौर पर 2013 और 2018 के बीच रही है, तो खास तौर पर बहुत सीटों का अंतर नहीं है। कांग्रेस 100 सीट पिछली बार जीती थी तो तिहत्तर सीट भाजपा जीत गई।
लेकिन आज अगर राजनीतिक तौर पर आप समझिएगा तो जब भाजपा जीतती है तो उसकी जीत का पैमाना बहुत बड़ा होता है। तो फिर क्या यह हवा जो है उस दिशा में आगे जा रही थी और यह इसको गहलोत समझ गए थे, या फिर गहलोत ने आखिरी मौके पर ही जिन परिस्थितियों को जिया है उसमें सब कुछ भोतरा गया, चाहे वह सचिन पायलट को लेकर के प्रधानमंत्री के जुबान के ऊपर उनका नाम आ गया हो, या फिर इस दौर में यह कहा जा रहा हो कि गुर्जर वोट कहाँ जाएगा, या फिर जाट वोट में सेंध लगाने की परिस्थितियां कुछ जगहों पर, क्या सब कुछ बिल्कुल नए तरीके से था? क्या शायद था ऐसा, इसलिए ही अब इस चुनाव के भीतर जब आप घुसेंगे तो एक चीज और आपको साफ दिखेगा। जब सीट बाय सीट आपको हम बताएंगे, एक चीज और आपको साफ करते हैं कि सबसे बड़ा असर यहाँ के युवाओं पे है, नौजवानों पर। जो पेपर लीक का मामला वो सबसे बड़ा है और उसकी सबसे बड़ी वजह है कि कांग्रेस के नेता सचिन पायलट जो है और उसके बाद भाजपा के नेताओं ने पेपर लीक के ऊपर जो आंदोलन छेड़ने की कोशिशें की, उसमें एक हाथ आगे सचिन पायलट रहे हैं जो कांग्रेस के प्रत्याशी हैं और कांग्रेस के ही सत्ता है जो चुनाव लड़ रहे हैं। पेपर लीक का जिक्र खासतौर पर इसलिए भी हम कर रहे हैं कि मैक्सिमम ज्यादा से ज्यादा अधिक से अधिक असर जो होता है वह 30 सालों से कम उम्र के वोटरों के ऊपर होता है। 18 से 19 साल के वोटर जो है वो कुल वोटर करीब करीब बाईस लाख इकसठ हजार राजस्थान के अंदर पहली बार जो वोट डाल रहे थे। अगर 20 से 29 साल के बीच देखिएगा जिन्होंने पेपर लीक के मजे को चखा है, देखा है, समझा, उन परिस्थितियों को जिया है, उनकी तादाद एक करोड़ तैंतीस लाख वोटरों की है। यानी दोनों को अगर मिला दीजिएगा आप तो डेढ़ करोड़ से अधिक वोटर सिर्फ और सिर्फ 30 साल से कम उम्र के थे। उसके बाद दूसरी परिस्थिति बेरोजगारी और महंगाई और करप्शन का हिस्सा होता है, जिसके दायरे में, जिसके अंदर 30 से 40 वर्ष की उम्र के भीतर के लोग प्रभावित भी होते हैं और इनकी तादाद करीब करीब एक करोड़ अट्ठारह लाख की है। जो 40 के पार के हैं उसको अगर आप जोड़ दीजिएगा तो उसमें करीब करीब अढ़ाई करोड़ लोग और जुड़ जाते हैं। अब सवाल यहां पर उठता है सबसे बहुत बड़ा कि युवा वोटर कहां पे ठसला, कहां पहुंचा, कहां गया, उसने नेता देखा, अपने क्षेत्र के उम्मीदवारों को देखा या फिर पार्टी देखी है। शायद यहां पर जो है बड़ी महत्वपूर्ण बात यह है कि भाजपा के कोई भी चेहरा स्थानीय नहीं था, उनका चेहरा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का था। और दूसरी तरफ आप देखिएगा जो कांग्रेस के नेताओं के भीतर थे वो चेहरे कई वहां पे थे। उन चेहरों का मतलब बहुत साफ है कि एक तो गहलोत और एक सचिन पायलट, और उसके अलावे गहलोत के साथ खड़े हुए कुछ लोग और जो हाई कमान को भी नहीं मानते, उनका भी चेहरा इस दौर में बाखूबी दौड़ रहा था, रेंग रहा था। एक सवाल यहाँ पे और जुड़ता है कि वेलफेयर स्टेट के तौर पर आखिरकार जितनी योजनाओं का ऐलान करना, जो पैसा बांटना, उसका असर कितना हुआ। उससे पहले एक बार आप ये भी समझ लीजिए कि पिछले बार जब कांग्रेस जीत गई थी तो उसको एक करोड़ उनचालीस लाख वोट मिले हुए थे, भाजपा को एक करोड़ सैंतीस लाख वोट मिले थे।
और जो अलग से वोट पड़े थे, जो दूसरे राजनीतिक दल को जो पड़े थे, उनकी संख्या करीब करीब 82 लाख से, यानी बिरासी लाख के आसपास। अब यहाँ पर सबसे बड़ी बात है जो नौजवान, जो युवा सबसे बड़े हैं, जो कि दूसरी परिस्थिति महिलाओं के साथ है, और तीसरी परिस्थिति आदिवासी और ग्रामीण क्षेत्रों के हिसाब से। शहरी इलाकों के भीतर बेरोजगारी और महंगाई का मुद्दा है और सुरक्षा का मुद्दा है, जो समझ में आ गया इस वोटिंग के दौरान जो अपने अपने प्रतिक्रिया दे रहे थे। निशाने के ऊपर कौन आता है, यह सवाल आपके मन में भी होना चाहिए। अब सीटों के ऊपर बात करें, ये इस परिस्थिति को ऊपर देखे समझे, उससे पहले आप एक सीट का आपके सामने जो हम बात करते हैं उसके उसके सुनने के बाद आपको बहुत सारी बातें साफ हो जाएगा कि चुनाव कितना महत्वपूर्ण है या फिर कितना उलझा हुआ है, क्योंकि कई यहाँ पर पोल्स है। एक तरफ गहलोत का पोल, एक तरफ सचिन पायलट का पोल, एक तरफ वसुंधरा राजे का पोल, एक तरफ प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का पोल आता है। तो फिर किस किस द्वार पे, किस किस दरवाजे पे स्थिति रेंग रही थी, दौड़ रही थी। इसलिए सीकर की एक सीट है खांडेला सीट। इस सीट का जिक्र इसलिए भी क्योंकि पिछले बार यहां से एक इंडिपेंडेंट एमएलए जीते थे, उनका नाम था महादेव सिंह खांडेला। तो फिर खांडेला सीट से खांडेला जीते हुए थे महादेव सिंह खांडेला, निर्दलीय उम्मीदवार थे 2018 में। इस बार वह कांग्रेस के टिकट पर, क्योंकि गहलोत के करीबी और उन्होंने एक चुनाव डामाडोल, यानी जब सत्ता डामाडोल थी तो उस समय गहलोत के साथ आकर के खड़े हो गए थे, तो इनको स्पेस मिला और गहलोत ने निर्दलीय उम्मीदवार को अपने हिस्से में ला करके उनको टिकट दिला दिया। तो फिर निर्दलीय एमपी जो पिछले बार का थे वो अब कांग्रेस का कैंडिडेट हो गया। अब यहाँ पर सचिन पायलट चाहते थे कि उनके उम्मीदवार को टिकट, लेकिन फिर वहां पर उनके उम्मीदवार को टिकट नहीं मिला। अब वह कहाँ जाएंगे? वह कहीं पर नहीं गए, वो भाजपा के टिकट से चुनाव लड़ गए, उनका नाम है सुभाष जी। फिर सचिन पायलट के उम्मीदवार और करीबी सुभाष बिल भी बीजेपी के टिकट पे, इंडिपेंडेंट एमएलए कांग्रेस के टिकट पर। तो फिर कांग्रेस का जो व्यक्ति था वह फिर क्या करेंगे? फिर कांग्रेस के व्यक्ति के तौर पर बंसीधर भैया थे वहां पर, लेकिन सवाल होता है दूसरे तरफ जो बंसीधर भैया जो बहुत नजदीक वसुंधरा राजे सिंधिया के, जो भाजपा के नेता के तौर पर थे, यह निर्दलीय खड़े हो गए। यानी ये कहे कि सचिन पायलट के करीबी पहुंच गए भाजपा में, भाजपा के बंसीधर भैया हो गए निर्दलीय में, जो निर्दलीय थे वो हो गए कांग्रेस के सीट के ऊपर। तो फिर तीन ग्रुप का यहाँ पर आमना सामना हो गया। और यहाँ पर अगर पिछले बार के देखिएगा तो इंडिपेंडेंट उम्मीदवार और भाजपा के उम्मीदवार के बीच में जो अंतर था वोटरों का वो केवल चार हजार मतों का था। इस जगह पर पहली बार कांग्रेस ने अपनी परिस्थिति मजबूत इंडिपेंडेंट एमएलए को ला करके किया मजबूत, लेकिन दूसरी तरफ भाजपा के नेता और कांग्रेस से आए हुए या फिर कहे पायलट के करीबी तौर पर भाजपा के प्रत्याशी, इस घालमेल की परिस्थिति में जरा आप सोचिए कि इस जगह पर क्या होगा।
यहाँ पर जो ऊपर स्थिति नजर आई वह सबसे पहली बार यह नजर आया कि यह एक ऐसा क्षेत्र है, ऐसा एरिया जहां पर टकराव वसुंधरा राजे के लॉयलिस्ट का और फिर गहलोत के लॉयलिस्ट का हो रहा है। और लोग इस बात को समझ गया है कि वहां पर क्या हो रहा है। फिर सुभाष भील जो सचिन के नजदीकिया और वहां मुकाबले में आकर के खड़े हो गए, जिसका नुकसान कांग्रेस को होगा। और दूसरे तरफ बंशीधर भैया के साथ जो है भाजपा के जो पुराना कैडर है वो निकल करके आके खड़ा हो गया निर्दलीय के साथ। यहाँ पर संदेश क्या जाता है? संदेश जाता है कि यहाँ पर बंशीधर भैया जो वसुंधरा के लॉयलिस्ट थे उनका अपर हैंड हो गया। अब यहाँ पर इस सारी चीजें को बताने के लिए बात काफी है, लेकिन एक पल के लिए जरा आप जयपुर के भीतर से अगर शुरुआत करें, जयपुर के 19 सीट जो बहुत महत्वपूर्ण है स्ट्रेटेजिकली, गहलोत ने बहुत बेहतरीन चाल चला उम्मीदवारों का चयन लेकर के, वोटिंग के पैटर्न को लेकर के, लेकिन दूसरे तरफ भाजपा ने अपने तौर पर उन परिस्थितियों को परखने की भरपूर कोशिश की, अगर वसुंधरा दरकिनार है तो किनको आगे किस रूप में कहां किया जाए। और जयपुर के भीतर के 19 सीटों में पिछले बार आप ध्यान दीजिएगा तो कांग्रेस 10 सीटें वहां पे जीती थी, भाजपा 6 सीटें जीती थी। इस बार यह खेल उल्टा हो सकता है। हालांकि प्रयास बचाने का है, जो खास तौर पर जयपुर का किला बचाने के लिए है, उसमें बहुत महत्वपूर्ण बात है कि इंडिपेंडेंट जो 3 सीटों से जीते हुए थे, वहां पर अगर आप ध्यान दीजिएगा तो जो बस्सी की सीट थी इंडिपेंडेंट एमएलए को कांग्रेस ने टिकट दे दिया, जो डूडू की सीट थी इंडिपेंडेंट एमएलए को कांग्रेस का टिकट दिया, और यह मान करके भी आगे बढ़े कि उसके हिस्से का वोट और कांग्रेस के हिस्से का वोट दोनों जुड़ जाएगा तो इससे लाभ उनको कांग्रेस को मिल जाएगा। लेकिन यह दो सीटें कांग्रेस को लगा हम तो जीत सकते हैं। तीसरी परिस्थिति शाहपुर की थी, जहां पर से इंडिपेंडेंट, जहां पे निर्दलीय जीते थे आलोक बेनीवाल, वो उस बार भी मौजूद है। कांग्रेस के मनीष यादव वहां पे बीएसपी भी मैदान में, आरएलपी मैदान में, भाजपा भी मैदान में, आम आदमी पार्टी भी मैदान में है। लेकिन सवाल यहाँ पे ये संदेश इसलिए बहुत साफ है कि राज्य के अलग अलग जगहों में जहां इंडिपेंडेंट कैंडिडेट है, जो निर्दलीय कैंडिडेट है और दूसरे पार्टी के जो राजनीतिक दल के उम्मीदवार है, उसको आप खारिज नहीं कर सकते, उसका असर जब बहुत जबरदस्त होगा इस चुनाव के भीतर में। यानी बाइपोलर जरूर है वो, कांग्रेस और भाजपा आमने सामने है, लेकिन बागियों ने कैसे खेल बिगाड़ा और इसी का असर है कि कांग्रेस जो है उसके सामने जो संकट है वो इस चार सीटों पर Chaksu seat, Bagru seat, Kishanpol seat और हवा महल की सीट। हवा महल में इन्होंने कैंडिडेट कांग्रेस का बदल दिया है। किशनपोल में भाजपा ने अपना कैंडिडेट बदल दिया, पिछली बार जो हारा था उसको भी बदल दिया। लेकिन भाजपा के सामने सब कुछ अनुकूल है ऐसा भी नहीं है। भाजपा की तीन सीटें जो चोंगू, फुलेरा और मालवीय नगर है, यहां पर उसकी स्थिति बहुत या तो बराबर की है या फिर बहुत नीचे है, अपर हैंड में वो नहीं आते हैं इन ती, इन तीन सीटों की बात करें तो। अब एक बात यहां पर और साफ करने और सीटों की चर्चा करें इससे पहले भारतीय आदिवासी पार्टी का जरूर करना चाहिए।
क्योंकि जो भारतीय ट्राइबल पार्टी थी, जो गुजरात के भीतर बनी थी, जो पिछले चुनाव में वह लड़ी थी, दो लोग वहां पे से जीते थे और दोनों लोग छोड़ गए थे, पार्टी बट गई और उसके बाद इस चुनाव के लिए भारतीय आदिवासी पार्टी निकल कर क्या यह दक्षिणी राजस्थान का हिस्सा पड़ता है, जहां पर इसका बहुत बड़ा प्रभाव है। और यहाँ पर जो भारतीय ट्राइबल पार्टी थी वहां पर यह बेअसर हो गई, यह कि हालांकि बीएसपी की मौजूदगी है यहाँ पर, जननायक जनता पार्टी उसकी मौजूदगी है, सीपीएम भी अपने तौर पर चुनाव लड़ रही है, राष्ट्रीय लोकतांत्रिक पार्टी जो हवान बेनीवाल की है उसका भी असर है। जरा एक पल के लिए यह समझिए आपकी जो पिछले चुनाव के भीतर करीब करीब तेरह प्रतिशत वोट बाकियों को मिले थे जो कांग्रेस और भाजपा के साथ नहीं थे, इस बार भी कमोबेश 10 से 15 प्रतिशत वोट वोट जो पड़ेगा वो कांग्रेस और भाजपा उम्मीदवारों से हट करके दूसरे उम्मीदवार के पास जाने वाले, एक बहुत साफ तौर पे ये बात नजर आ रही है। अब यहाँ पे दूसरा सवाल जो उठता है कि जो शेखावटी के जो इक्कीस सीटों का इलाका पड़ता है उसमें सीकर आता है, चूरू आता है, झुंझुनू आता है, नीलकंठ थाना आता है। यहाँ की अगर परिस्थिति को आप समझिएगा तो भाजपा पिछले बार यहाँ पे इक्कीस में से पंद्रह सीटें जीती थी, इस बार वह स्थिति क्या ऐसा होगा या फिर नहीं होगा, यह बहुत बड़ा मुश्किल नहीं है सवाल, लेकिन लेकिन अलग अलग जगहों पर बहुत साफ नजर आया है कि कमोबेश भाजपा और कांग्रेस इस तरीके से शेखावटी के इलाके में और खास तौर पर ये जाटों के ऊपर टिका हुआ इलाका पड़ता है, यहाँ पे भाजपा को पिछले बार की तुलना में लाभ हो सकता है। शेखावटी के भीतर वो पिछले बार केवल चार सीटें जीते थे, पिछले बार चार सीट अगर जीते थे तो इस बार उसकी परिस्थिति में और बहुत बेहतरीन स्थिति हो सकती है। हो सकती है कहना इसलिए भी जरूर पड़ता है क्योंकि उस ताकतवर तौर पे नजर यहाँ पे और भी आ रहा है। कांग्रेस के साथ अगर यहाँ पर जाट वोट बैंक अगर टूट गया तो फिर भाजपा एक लिहाज से बहुत तेजी से बहुत दुगुनी से ज्यादा सीट आगे ले जाएंगे। अगर दलित वोट बैंक उसमें शिफ्ट कर गया, जो उम्मीदवारों के जरिए उसने सोचा समझा है, तो उसके कांग्रेस के सामने मुश्किल खड़ा हो जाएगी और कांग्रेस की एंटी इनकम्बेंसी भी इस इलाके के भीतर खास तौर पर खास तौर पर यहाँ पे और भी कई बात का जिक्र होना चाहिए, जैसे खास तौर पर जो स्टेट कांग्रेस प्रेसिडेंट जो लक्ष्मणगढ़ से चुनाव लड़ रहे हैं, दूसरी तरफ भाजपा के सुभाष मौर्य उनके सामने थे, मांडवा में ऋचा चौधरी अनंत कुमार आमने सामने थे, कुछ जगहों पर तारानगर के भीतर में भाजपा के राजेंद्र सिंह राठौर वहां पे मौजूद थे, बाय इलेक्शन में रीता चौधरी जीती थी, तो रीता चौधरी फिर से कांग्रेस के भीतर आ गई, फिर रीता चौधरी फिर से टिकट में चुनाव जीतती है यहाँ पर, और फिर एमपी झुंझुनू को लाया जाता है नरेंद्र कुमार को, जहां पर भाजपा लेकर के आती है। ये सारे संदेश अपने तौर पर बहुत चीज को संकेत देते हैं, बहुत चीज संकेत देते हैं। लेकिन यहाँ पर सवाल उठता है कि लेकिन जो ऐसी कौन सी सीट है जहां से भाजपा को कोई हरा ही नहीं सकता, वह कौन सी सीटें ऐसी हैं जहां पे कांग्रेस को कोई नहीं हरा सकता। यहाँ पे एक और परीक्षण कर लीजिए इसको, और यहाँ पर बहुत हैवीवेट के तौर पर जो है भाजपा की मौजूदगी है, क्योंकि राज्य में करीब करीब साठ सीट ऐसे भी हैं जहां भाजपा को आप हरा ही नहीं सकते।
आप कहेंगे साठ सीट कैसे हो सकती है? कुछ नाम आपको गिनवाते हैं जिससे आपको समझ में आ जाएगा। अलवर सिटी, बीकानेरी, आसींद, विद्यानगर, मालवीय नगर, रतनगढ़, सिवाना, अजमेर साउथ, मालवीय नगर जो आपको हम बताए जयपुर के भीतर का, वह करीब करीब बराबर के टक्कर पे आकर के इस बार रुका हुआ। Vidyanagar, Malviya Nagar, Ratangarh, Siwana, Ajmer south, Ajmer north, Kota south, Revdar, Bundi, Sursagar, Bhinmal, Ladpura, Jhalrapatan, Udaipur, Rajganj Mandi, Bhilwara, Sojal Khanpur, Biaora, Phulera, ये एक ऐसी सारे सीटें हैं जहाँ पे भाजपा को आप नहीं हरा सकते। लेकिन कांग्रेस इस मामले में थोड़ी सी पिछड़ी हुई है, उसके पास 21 सीटें ऐसी हैं जहां पर भाजपा नहीं जीत सकती है। सरदारपुरा है, बाड़ी है, बाड़ी दौरा है, सपोटरा है, संचौर है, बड़ीर है, सादरी है, सरदार शहर है, गुड़ा मलानी है, बाड़मेर है, फतेहपुर है, चित्तौड़गढ़ है, कोटपुतली है, डिंकुमेर है। इन जगहों से जीतना बड़ा मुश्किल है भाजपा को। अब यहाँ पे जो अगला सवाल होता है, ऐसी कौन सी सीटें हैं जहां पे भाजपा की एंट्री हो सकती है? भाजपा की एंट्री यानी भाजपा वहां पे जीत सकती है, ऐसे कौन से सीटें हैं? ये भी बहुत बड़ा सवाल है। और ऐसे सीटें जो यहाँ पे अलग अलग जिलों में अलग अलग तरीके से भाजपा की एंट्री हो सकती है। कुछ सीटें ऐसी भी है जहां पे कांग्रेस की भी एंट्री हो सकती है। यहाँ पे मसलन दौसा में दो सीट है जहां पे भाजपा की एंट्री, भाजपा वहां पे जीत सकती है। रासोड, महुआ और बंदीपुरी की जो सीट है। टोंक की खास तौर पर जो देवली उनिपारा की जो सीट है वो सीटें भी भाजपा के लिए। अब यहाँ पर मालपुरा सीट भाजपा के पास है, निवाई टोंक का इलाका है, वह कांग्रेस वहां पर जीतने की परिस्थिति में है या फिर गवा देगी, इस परिस्थिति में चल रही है। कोटा के सनगोट सीट जो है, जोधपुर की जो जहां भाजपा की एंट्री है वह जोधपुर की ही सीट है, जोधपुर सीट। बाड़मेर की दो सीटें पड़ती है जो चौहटन और पचपादरा। भरतपुर की दो सीटें आती है, नडवई और बयाना। झुंझुनू की एक सीट पड़ती है खेतरी, चित्तौड़गढ़ की एक सीट है बेगून, सीकर की एक सीट है फतेहपुर, सीकर की एक और सीट है धनतारामगढ़, अजमेर की एक सीट है मसौदा और नागौर की एक सीट पड़ती है नवान, पाली की भी एक सीट पड़ती है मारवाड़। यहाँ पर जो है भाजपा जीत भी सकती है, कांग्रेस सीटों को गवा सकती है। लेकिन दूसरे तरफ जो आप देखिएगा, जो गहलोत जिस रूप में वहां पर घूमे, जो योजनाओं का लगातार ऐलान किया, जिन सीटों पर असर भाजपा जहां पर ताकतवर थी वहां पर वह पिछले बार जीती भी थी, इस बार वह भी कम हो सकते है। यानी वहां पर कांग्रेस की एंट्री हो सकती है, कांग्रेस आ सकती है, उसमें एक लंबी फहरिस्त भी उसकी भी है। यहाँ पर मसला हनुमानगढ़ के भीतर नोखा में बीकानेरी, चूरू का इलाका पड़ता है, झुंझुनू में सूरजगढ़ पड़ता है, झुंझुनू में ही मांडवा सीट पड़ता है, भरतपुर में जो डिकुबेर जहां पर आज हिंसा भी हुई थी, अजमेर के सीट, अजमेर साउथ और बिलवार का, जोधपुर के भीतर सूर सागर पड़ता है, बाड़मेर में सिवाना की सीट पड़ती है, जालौर में रानी बाग की सीट होती है, उदयपुर के भीतर गोलकुंडा है, लेकिन यहाँ पर जो है जो आदिवासी पार्टी है उसका बहुत बड़ा प्रभाव है। आसींद जो भीलवाड़ा के अंदर आता है, बूंदी की सीट पड़ती है, खानपुर झालावाड़ का हिस्सा पड़ता है, वहां पर सीट है। ये सारे संदेश बहुत साफ बतलाते हैं कि एक मुश्किल हालात जो है दोनों राजनीतिक दल के सामने जरूर है, लेकिन जहां पर जो है भाजपा की एंट्री नए सीटों के ऊपर हो रही है, वह गंवाने की परिस्थिति में कांग्रेस ज्यादा है। फिर यहाँ पर एक ऐसी परिस्थिति है ऐसी जहां पर बराबरी का खेल है, यह सवाल इन सीटों को सुनकर के आपके मन में आ सकता है। लेकिन एक पल के लिए जरा आपको लगेगा कि कुछ बहुत महत्वपूर्ण सीटों का भी जिक्र यहाँ पर करना चाहिए, होना चाहिए, क्योंकि बड़े बड़े कद्दावर नेताओं ने प्रचार भी किया। आज लगता है उसको बताने से पहले एक चीज आपको और साफ कर दे, जैसे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जब चुनाव प्रचार कर रहे थे, उनमें चौदह सभा की उन्होंने और दो रोड शो किया राजस्थान के भीतर। उन्होंने जिन जिन जगहों पर घूमा वहां पर कितनी सीटें थी जो सीधे तौर पर प्रभावित हो रही थी, अगर इसको अगर आप समझ लीजिएगा तो निन्यानवे सीटों को प्रभाव में नरेंद्र मोदी ने लिया, जो भाजपा के 40 सीटें वहां पे थी, कांग्रेस के 44 सीटें वहां थी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जहां बतौर प्रचारक पहुंचे वहां पर कांग्रेस के 44 सीटों में से 6 सीटों पर असर पड़ सकता है, कांग्रेस वहां गवा सकती है सीट। जहां पर अमित शाह पहुंचे 170 सीट उनके दायरे में आए, अड़सठ सीटें कांग्रेस की थी, भाजपा के 33 सीट थी। कांग्रेस इन अड़सठ सीटों में से आठ सीटें गंवा सकती है जहां पर अमित शाह पहुंचे थे। नड्डा, जेपी नड्डा जहां पहुंचे वो अड़तीस सीटों पे पहुंचे, वहां मैक्सिमम सीट कांग्रेस के पास ही थी, 26 सीटें थी, वहां पर केवल दो सीटों असर पड़ सकता है। अब दूसरा सवाल होता है कि क्या सर राहुल गांधी का असर क्या है? राहुल गांधी बारह सभाएं की, चौसठ सीटों को अपने प्रभाव में लाया और उन चौसठ में से 22 सीट भाजपा के पास था और उन 22 सीटों में से, में से दो सीट ऐसी है जो भाजपा गंवा सकता है इस बार, क्योंकि अड़तीस सीट तो पहले से कांग्रेस का थी, अड़तीस में से कांग्रेस भी गवाएगा, लेकिन यहाँ जिक्र राहुल गांधी का है तो भाजपा कितनी सीट गंवा सकती है यह हम कह रहे हैं आपको, वो दो सीट है। जहां प्रियंका गांधी पहुंचे चौहत्तर सीटों पर उन्होंने प्रभाव अपना डाला, उन्होंने अपने तौर पर जो सभाएं की, छह सभाएं की। यहां पर भाजपा के तेईस सीटें हैं, यहां पर केवल तीन सीट ऐसे हैं जो डामाडोल है या फिर बराबरी की परिस्थिति में भाजपा आकर के खड़ी है। और खड़गे साहब जहां पहुंचे, जो खास तौर पर दलित बहुल इलाका पड़ता है और सुरक्षित, ये सुरक्षित सीटें वहां, सॉरी सुरक्षित सीटें हैं, वहां प्रभाव डाला सत्तासी सीटों पर। वहां भाज बीजेपी जो है सत्ताईस सीटों पर है, कांग्रेस पहले से पचास सीटों पर है, लेकिन कांग्रेस को यहां पर हो सकता है बहुत बड़ा घाटा पांच छह सीटों का। यह बहुत बड़ी सवाल है। अब सवाल होता है जो बीबीआईपी इलाका जो है, जो अपने तौर पे दौड़ता है, इन इलाकों के भीतर अगर एक एक चीज समझे तो सभाई भाजपा के करोड़ी लाख मीना है, उनके वोट काटने के लिए उनके बागी उम्मीदवार आशा मीना मैदान में पहुंचे। तो फिर क्या कांग्रेस के दानिश अबरार को फायदा इससे हो रहा है? शुरुआती समय में लगता था फायदा होगा। ये सवाल उठता है कि किरोड़ी मल मीना का बहुत बड़ा कद है और कितने वोट बागी काटता है, इसके ऊपर आकर के टिक गया। यहाँ पर वोटिंग परसेंटेज बढ़ा इस बार पिछले बार की तुलना में। तिजारा के सीट यहाँ पे साफ ध्रुवीकरण हिंदू मुस्लिम वोटरों का। बालकनाथ कांग्रेस के इमरान खान, यहाँ पर भाजपा जो है पलड़ा भारी पड़ रहा है। खींवसर के भीतर जो आरएलपी का हनुमान बेनीवाल है, उनके सामने भाजपा और कांग्रेस दोनों कमजोर पड़ रहे थे। जो वोटिंग पैटर्न वहां पर था, भाजपा के रेवताराम डांगा और कांग्रेस के तुनपर मेहता, ये दोनों कमजोर लग रहे थे। तारानगर के भीतर भाजपा राजेंद्र राठौर, भाजपा के जो नेता प्रतिपक्ष है वो चूरू से चुनाव लड़ने आए और कांग्रेस के नरेंद्र बुधानी जो है यहाँ पे राजेंद्र राठौर का कद थोड़ा ऊपर नजर आया है। विद्याधर जो है या भाजपा यानी बीजेपी के एमपी जो दया कुमारी, जो जयपुर के राजकुमारी, इनका पलड़ा भारी है। कांग्रेस के तरफ से उनके कोषाध्यक्ष जो हैं सीताराम अग्रवाल, वह चुनाव लड़ रहे हैं, लेकिन दिया कुमारी का पलड़ा भारी है। लक्ष्मणपुर कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष गोविंद सिंह डोटासरा, ये कहीं चुनाव ना इस बार हार जाए। या जो इस परिस्थिति जो है के वोटरों के बीच जो तमाम तरह की प्रतिक्रियाएं निकल करके आई, अब भाजपा के सुभाष बगरिया जो पहले भाजपा में थे, फिर कांग्रेस में आए, फिर भाजपा में चले गए, इस बार चुनाव लड़ रहे हैं। फिर उनके साथ नेगेटिव ये होता है कि वो इधर उधर लगातार करते रहते हैं। इस भरोसे अगर डोटासरा को अगर सारा मिल जाए वोट तो फिर ठीक है, अन्यथा उनके लिए इस बार मुश्किल है। धौलपुर के भीतर जो बीजेपी के शिव चरण कुशवाहा और कांग्रेस के शोभा रानी कुशवाहा दोनों महत्वपूर्ण है, दोनों दूसरे पार्टी में दोनों तो यानी बीजेपी में शोभा रानी थी, अब वो कांग्रेस में आ गई। कांग्रेस में शिव चरण कुशवाहा थे, वो अब भाजपा के अंदर आ गए, बीजेपी में आ गए। फिर जीजा साली की टक्कर है, इसमें संयोग जो है संयोग से जीजा आ गया और उनका पलड़ा भारी है। यहाँ पे दोनों जीजा साली के टक्कर है। यहाँ पे शिव जो कांग्रेस के अमीन खान है शिव सिंह, वहां पे बीजेपी के स्वरूप सिंह खारा वहां पे। लेकिन यहाँ पे महत्वपूर्ण बहुत बारी बात है, यहाँ पांच कोणीय मुकाबला। कांग्रेस के अमीन खान के काउंटर में कांग्रेस के बागी फतेह खड़े फतेह खान खड़े हैं, भाजपा के स्वरूप सिंह खारा के काउंटर में रमन सिंह भाटी वहां पर खड़े हैं और जो पूर्व एमएलए वहां पे जालम सिंह के वोटरों में वो तो मैदान के भीतर है ही। तो पांच कोणीय मुकाबला जो है ये बहुत उलझा हुआ है और यह हो भी सकता है कि वोट का अंतर यहाँ पर बहुत कम रहेगा। बहुत कम का मतलब मेरा ये है कि 2000 से कम वोटों में जिसको भी जीत मिलेगी मिलेगी, अन्यथा बड़े मुश्किल है यहाँ पर। नागौर की सीट बहुत महत्वपूर्ण है, हरेंद्र मिर्धा और ज्योति मिर्धा, चाचा भतीजे का रिश्ता है वहां पर। और पहले जो है ज्योति मिर्धा जो थी वहां पर वो कांग्रेस के भीतर थी, वहां से निकल करके भाजपा में आ गई। लेकिन यहाँ पर इंडिपेंडेंट अतीकुर रहमान है, दो बार के एमएलए भी रह चुके हैं और दोनों वक्त में एक पार्टी से नहीं, एक वक्त भाजपा से तो एक वक्त कांग्रेस से। लेकिन चूंकि मुस्लिम वोट इनके साथ अभी भी अतीकुर रहमान के साथ जुड़े हुए हैं, जो कांग्रेस के लिए घाटे का सौदा है, तो फिर ज्योति मेहता जो है के लिए यहाँ पर एक अपर हैंड है। फिर कोटा उत्तर के भीतर कांग्रेस के शांति धारीवाल हाईकमान को लेकर के कुछ संकेत देते हैं वहां से, फिर इनके लिए बड़ा मुश्किल हो जाता।
अब यहाँ पे संदेश बहुत साफ निकल करके आता है कि राजस्थान की राजनीति के बीच में राजस्थान का चुनाव और उसका जो परिणाम, वो जो कांग्रेस और भाजपा को राजनीतिक को अंदर से हिला करके रख देगा, यह मैसेज बहुत साफ तौर पे है। और यह परिस्थिति खास तौर पर जो निकल करके आती है कि जो जोधपुर है, बाड़मेर का इलाका पड़ता है, जो पाली का इलाका होता है, जालौर जो है, फिर ये बीकानेर संभाग में जो तेईस सीटें पड़ते हैं, तेईस सीटों के ऊपर, जिसमें मानिए श्री गंगानगर, हनुमानगढ़ को ले लीजिए आप, चूरू का ले लीजिए आप, ये सारी जो सीटों का जो बात कर रहे हैं आपको, उसके कारण एक है कि यहाँ पर पिछले बार के परिस्थितियों से इस बार उलट परिस्थिति आपको नजर आएगी। जो तमाम चीजों जो जानकारी निकल करके आती है और जिस अवलोकन के माध्यम से आपको हम बता रहे हैं कि यहाँ पे संदेश बहुत साफ है कि राजस्थान प्रदेश के भीतर जो हो रहा है परिणाम बहुत चौंकाने वाला होगा। आप देखते रहिए, परिस्थितियां कुछ ऐसी होगी, ऐसी है कि जो इसका असर जो है वो कांग्रेस और भाजपा के राजनीतिक से होते हुए जो अब जो दोनों के सहयोगियों की जो मौजूदगी है राजस्थान प्रदेश के भीतर, दोनों के लिए भी बड़ी मुश्किल हालात पैदा करेगी। ये समझना और बताना ठीक होगा नहीं, लेकिन दोनों परिस्थितियों के बीच किसके लिए ज्यादा मुश्किल हालात है। लेकिन एक बात यहां पर बहुत साफ है कि दरअसल राजस्थान प्रदेश के भीतर एक ऐसा थर्मामीटर है जो बहुत पहली बार भाजपा और कांग्रेस जो है और उनके साथ जो क्षेत्रीय दल जो है, जो आदिवासी के मौजूदगी का एहसास जो है भारत देश की राजनीति को एहसास कराने के लिए तैयार खड़ा हुआ है। देखते रहिए। जय हिंद, जय भारत।